हेलो एव्रीबन चलिए कंटीनू करते हैं अपना कोशन पेपर कोड 432-1 2020 का पेपर है मैठ्स बेसिक का है इससे पहले हम लोगों ने कोशन कर लिया था 26 तर ठीक है आज हम करेंगे सेक्शन सी वाला पार्ट सेक्शन सी में हमारे पास 27 से 34 कोशन है ठीक है 27 नंबर से 34 नंबर रहा है तो स्टार करते हैं कोशन उपर में फ्लेश हो रहा है वा सि हेंपने लिए से नंबर qi2-7x plus 1 5xx qi2-7x plus 1 इससी हमारा इसका जो 0s नवे झा रहने है मतलब α-β-0 यहाँ पे α-β-0 रूट्स है इसका मतलब यह है अगर हम f अलफा का माद जीरो चाएगा और f बीटा का माद इससी हमाद जीरो चाहेगा रहेंगे तो हो टूरो जीरो बचा है तो हमारे यहायAH तो घाक आता है did जो है ठाइल से roots कहते हैं थीक है के आलफा बीटा इसका रूर सा तो यहाँ पिदूलारा हिप करना up over it में करना alpha delta plus beta जीघे ऑफ एन आलफा का value येot का यहाँ तो है जह यह बहुत ही अच्छा और अराम से आप तीन नमबर ला सकते हैं इसमें चलिए तो यहां पर इसकी वैलू को find करने के लिए हमारे पास ऐल से क्या होगा अलफा इंटू बीटा सो अलफा इंटू बीटा को अगर बीटा से डिवाइट करेंगा ध्यान से देखना है तो बचेगा अलफा अलफा को निमरेटर से मल्टिप्लाइ करेंगा तो यह हो जाए तो अल्फा स्कॉयर प्लस अलफा इंटू बीटा को और अलफा से डिवाइट करेंगा तो भचेगा B demons हो numerator से multiply करेंगो तो beta square तो इसकी value find out करना है तो क्या हम a हमारे पास क्या है a square plus b square plus 2ab is equal to क्या होता है बच्चों हमारा होता है a plus b का whole square ठीक है तो अगर हम यहाँ पे a square plus b square को find out करना चाहें तो यह क्या हो जागा a plus b ka whole square minus twice of a b right तो हम alpha plus beta square को लिख सकते हैं यहाँ पे ध्यान से देखेंगे alpha plus beta का whole square minus twice of alpha beta divide by alpha into beta right तो यहाँ पे हमारा measure part complete हो गया अब इसको अलग-अलग कर लेंगे तो क्या हो जाएगा alpha plus beta का whole square divide by alpha into beta minus twice of alpha into beta divide by alpha into beta तो alpha beta cancel हो जाएगा तो basically हमें क्या find करना है हमें find करना है alpha plus beta का whole square divided by alpha into beta minus two इसकी value find out करनी है और हमारे पास इसकी value find out करनी के लिए क्या चाहिए alpha plus beta चाहिए और alpha into beta चाहिए तो यहां पर देखिए जब हमारे पास alpha और beta क्या है roots है किसका उपरवाल expression का तो यहां पर हमारे पास sum of roots that is alpha plus beta पहले हम लोगों ने discuss कर लिया है तो minus b over a तो b कितना है minus 7 तो minus b minus 7 over a a कितना है 5 so this is equal to 7 over 5 हो जाएगा और alpha into beta is equal to c over a c कितना है 1 over a कितना है 5 तो यहां तो इस चीज को ध्यान रखना है यहां पर देखिए यहां पर मैं बता जाता हूँ और यह A is equal to 5 हो जाएगा, B is equal to minus 7 हो जाएगा और C is equal to 1 हो जाएगा, यह coefficient आपको ध्यान में रख रहा है कि A, B, C क्या है, अब यहाँ पर alpha plus beta की value आ गए और alpha into beta की value हो गए, यहाँ पर हमें इसे put करना है, so we have alpha plus beta that is 7 over 5 का whole square, alpha into beta that is 1 over 5 minus 2 और इसको हम क्या ले सकते हैं, 7 का square, divide by 5 का square तो यह हो जाएगा 49, और यह हो जाएगा 25 ध्यान से देखें, बहुत important है, और यहाँ देखिए 1 over 5 है, तो 1 over 5 को हम उपर ले जाएगे, तो 5 over 1 हो जाएगा, ठीक है, minus 2, तो यह हमारा 5 बार में cancel हो जाएगा, so we have 49 over 5 minus 2 और इसी को solve करना है, so this is 5 और यह हो जाएगा 49 minus 10, so we have 39 over 5, तो यह हमारा हो जाएगा answer, किसका हमारा answer हो जाएगा, alpha over beta plus beta plus alpha, beta over alpha, जाएगा, जाएगा पास x is equal to 5 x square minus 7 x plus 1 is equal to 0, तो I hope आपको यहीची समझ में आगा, बहुत easy साब question था ही है, और यह 3 नंबर को question तो आराम से आप इस 3 नंबर को question को secure कर सकते हैं, right? question number 28, यह कहरे है, draw a line segment of length 7 cm and divide it into is to 3 ratio, तो question number 28, construction का question है, construction वाले part form बहुत ही अच्छे तरीकी से एक अच्छा सा video बनाऊँगा, मैं 2-3 video construction का, और हर एक construction में कैसे कैसे करना है, उस चीज़ को देख लेंगा, फिलहाल यहाँ पर दो question है, एक है, draw the line segment, उसका divide करना है, और दूसरा correct, construct a circle of radius 4, और कुछ condition गिवन है, तो इन दोनों question को हम लोग construction में अच्छे से देख लेंगे, फिलहाल यहाँ पर कहा रहा है, कि अगर एक अगर ratio अगर रिश्यो का constant k है, दूसरा part हो जाएगा, कितना 3 k, तो total part कितना हो जाएगा, 5 k, total part अगर हम बात करेंगा, तो यहाँ से 5 k जो होगा, किसके बरावर होगा, वो 7 cm के बरावर होगा, बहुत ही easy सा question रही है, ठीक है, so k का value हम लोग निकाल सकते है, यहाँ से 7 over k, यह इतना 7 over 5 cm, तो यहाँ पे हमें 2 k हो जाएगा हमारा 14 over 5 cm, and 3 k हो जाएगा 21 over 5 cm, तो इस तरह से हम क्या करेंगे, ruler का use करके, हम लोग यह value निकालेंगा 14 over 5, तो यहाँ से 14 over 5 क्या हो जाएगा, हमारा 2 over 3, तो कुछ नहाँ प्याएगा, और दूसरा यह वाला part अगा, तो यह construction ना question है, जब हम ruler or compass का use करेंगे, तो वहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीकी से इसको देख लेंगे, चलते हैं next question पे, next question है 29, 29 question बहुत ही interesting question है, ध्यान से दिखेंगे, the minute hand, अब देखें यहाँ पे घरी की बात कर रहे, the minute hand of a clock is 21 cm, तो एक clock है, ठीठा है, यह clock मैंने बन इसका minute hand का जो length है, suppose, यह है 21 cm, तो इसका radius given, r is equal to 21 cm, minute hand का, ठीक है, radius given, अब कहाँ रहा है, calculate the area swept by the distance, swept by it, swept by it and the distance travelled by its step in 20 minutes, अब ध्यान से देखेंगे, 20 minute अगर move करता है, 20 minute अगर move करता है, minute hand, ठीक है, तो एक तो यह कह रहा है, टीटी, minute move करने में area कितना इसका आएगा, area क्या होगा, कितना area swept करेगा, तो माल लेते हैं कि 12 बज रहा है तो 12 बज के 20 मिनट यहां से यहां तक आज़ेगा, अगर यह 1, 2, 3, 4, वान, टू, 3, 4, तो यह 12 बज के 20 मिनट में यह area total कितना cover करेगा, area क्वान सा वाला part विलेगा, यह वाला part विलेगा, ठीक है, और इसके बाद यह कह रह यह length कितना cover करेगा, दो part करा, तो आप ध्यान से देखेंगे, बहुत ही unitary method, हम लोग, unique नहीं, unitary method लगाने वाले हैं, क्याकि कि 60 मिनट में, 60 मिनट में, अगर हम देखेंगे कि जो minute का सुया, पूरा एक round ले लेता है, तो 7 मिनट में कितना cover करेगा area, full circle, that is pi r square, कितना area करे करेगा बच्चो, एक minute में करेगा, pi r square divided by 60, unitary में तर एक एक नहीं, हम लोगों लगाए, अब कितना minute में क्या रहा है, 20 minute में, so 20 minute में area जो swift होगा, वो pi r square over 60 multiply by 20, ठीक है, पर यह कर दिके, कितना हो जगा 3, तो यह जगा pi r square divided by 3, मतना total circle का, circle के area का one third part यह cover करेगा, और यहा जाल देते हैं, pi, pi की value किता ले लेंगी, approximately 22 over 7, into r है हमारा कितना, 20, multiply by 21, divide by 3, into pi is equal to 3, तो आप यहाँ पर देखिए, 3 से साथिया, 21, 21 कट जाएगा, बतला 22 गोले, 21 हमें multiply करना है, 21 को 21 से multiply कर लेना है, कर लेते हैं, यहाँ पर 4, 4 हो जाएगा, देख ने, calculation कितना हो जाता ह तो यह हो जाएगा, 462 cm square, ठीक है, 462 cm square, अगर हम इसको multiply कर लेते हैं, और जोड लेते हैं, ठीक है, तो area हमारा निकल गया, इसी तरह हमें क्या निकलना है, इसी तरह यह length निकलना है, तो again, सेम चीज़ करेंगे, सेम चीज़ में क्या करना है, कि 60 मिनट में, अगर यह length cover करे तो एक मिनट में, 2 pi r over 60 cm का length cover करेगा, तो कितने मिनट के लिए निकलना है, 20 मिनट के लिए के लिए, 20 मिनट के लिए 2 pi r divided by 60 into 20, तो यह हो जाएगा 3, so 2 pi r over 3, यहाँ पर अब सिफ हमें value डालना है, 2 22 बटता 7 into r command 7 divided by 3, यह कट जाएगा, तो यह 44 over 30 cm हो जाएगा, तो एक calculation आप चेक कर लेना, ठीक है, यहाँ पर मैंने solution किया नहीं है, direct मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, तो calculation चेक कर लेना, क्योंकि जो concept है, concept आपको आना चाहिए, और calculation तो आपको आना ही आना चाहिए, calculation मतलब जितना आप करेंगा, without calculate तो उतना ही अच्छा होगा, ठीक है, तो यह question ह get 29, बहुत ही शांदार question था, हम लोगों ने कर लिया, 29 question और यह unitary method पर question था, अब आगे चलते हैं, question number 30, तो उसे पहले हम लोग बोट को erase कर लेते हैं, question number 30, बहुत शांदार question था, और यह इस तरह question आपको आना चाहिए, तिन नमगरा question है, कहरा है question में, उपना question फ्लैस होड़ा होगा, if x is equal to 3 sin theta plus 4 cos theta, x की value है, 3 sin theta plus 4 cos theta, x की value, okay, और y is equal to, y is equal to 3 cos theta, 3 cos theta minus, भ्यान से दिखेंगे, minus 4 sin theta, 4 sin theta, यह given है, x और y की value given है, question में, तो कह रहा है, प्रूफ करने के लिए, कि बताओ जी, इसको प्रूफ करना है, क्यों, क्यों फिरी में दे रहा है, क्योंकि, इस question में, बहुत ही easy-easy formula use होना है, simple हमें क्या करना है, दोनों के square करके add करना है, देखें ध्यान से, तो अभी-भी हमने पहले a plus b का whole square का बात किये थी, तो a minus b का square भी sine के साथ चेंज होगा, so xx square is equal to, अगर इसको square करेंगे, तो a क्या हो जागा, 3 sine theta, देखें ध्यान से, 3 sine theta का whole square, a square, plus 4 cos theta का whole square, plus 2 into 3 sine theta into cos theta, केतना है, cos theta में 4 cos, ये हमने multiply कर दिया, okay, xx square को फिर से लिख लेते हैं, 9 sine square theta, plus 16, cos square theta, plus, कितना हो जागा, 3, 2, 6, 24, 24 sine theta into cos theta, ये हो जागा है, suppose equation first, okay, similarly, y square को हमें करना अगर होगा, तो क्या हो जागा, 3 cos theta का whole square, so, we can write here, 3 cos theta का whole square, plus, 4 sine theta का whole square, minus, क्या पर minus है है, क्यों, a minus b, a minus b का whole square क्या हो जागा, a square plus b square, minus 2ab, so, twice of 3 cos theta, into 4 sine theta, okay, फिर इसको हमें लोग क्या तर रहेंगे, open कर लेंगे, so, this is, 9 cos square theta, plus, 16 sine square theta, minus, 24 sine theta, into cos theta, इसको multiply करेंगा, 3, 2, 6, 24, sine theta, into cos theta, ये हो गया हमारा equation दो, अब दोनों को जोरेंगे, तो ये अगर x square है, और y square तो जोरेंगे, तो क्या हो जागा, x square plus y square, ध्यान से दिखेंगे, अब देखिए, किसको किसको जोर रहे हैं, ये 9 sine square theta में, हमारा क्या हो जागा, ये 16 sine square theta, एड हो जागा, ठीक है, सबने में आ रहे है, so we can, 9 plus 16, 25 sine square theta, similarly, 16 cos square theta में, हमारा क्या हो जागा, 9 cos square theta, तो 16 plus 9 cos square theta, तो ये हो जागा, 25 cos square theta, ठीक है, और ये plus 24 sine theta into cos theta, और minus 24 into sine theta into cos theta, ये दोनों एड कहो कि तो जागा, 0, तो ये हमारा 0 हो जागा, तो ये हम लोग क्या कर सकते है, ये 25 cos square theta, यहाँ पर ठीक से रहे हैं, इसको 25 cos square theta, तो 25 दोन में क्या है, common है, हम लोगों ने common ले लिया, 25 बचा कि हमारे पास, sine square theta, plus cos square theta, और sine square theta plus cos square theta का value कितना होता है, identity is 1 होता है, so इसका value हो जाएगा 1, so we have 25, और हमें क्या proof करना था, हमें यही proof करना था, कि x square plus y square is equal to 25, तो देखिए, छोटा सा application था, a plus b के whole square का, a minus b के whole square का, और sine square plus cos square theta is equal to 1 का, हमारा 3 number एकदम शेक्योर का कहीं नहीं जा रहा है, तो थोड़ा सा question देखिए, घबराना नहीं है, कभी भी है, ठीक है, चलिए, question number 13 का, यह और वाया पार्ट भी कर लेख नहीं है, यह देखिए, या तो यह कर लें, या वो कर लें, आपके पास choice है, question क्या रहा है, कि sine theta, question में फ्लैस हुरा हुआ है, sine theta plus sine square theta is equal to 1, plus sine square theta is equal to 1, यह given है आपके पास, ठीक है, बहुत easy question है, तो प्रूफ करना है, cos square theta plus cos 4 theta is equal to 1, क्या प्रूफ करना है, cos square theta plus cos 4 theta is equal to 1, यह प्रूफ करना है, अब देखिए, बच्चों, बहुत ही शांदा तरीके से इसको प्रूफ कर सकते हैं, यहाँ से sine theta को क्या लिख सकते हैं हम लोग, sine theta is equal to 1, sine square theta को इधर ले जाएंगा, तो minus sine square theta, so this is equal to 1 minus sine square theta क्या हो जाएता है, cos square theta, तो यहाँ से आपर लोग लिख सकते हैं, sine theta is equal to cos square theta, यह given है, ठीक है, यह given है, अब देखिए, अगर हमारे पास sine theta is equal to cos square theta है, तो cos square theta को हम लिख सकते हैं, sine theta, ठीक है, और cos 4 theta को लिख सकते हैं, sine square theta, sine theta, अगर इसकी बात करने, cos square theta cos square theta is equal to sine theta और cos 4 theta is equal to sine square theta और ये वाला जो expression है ये हो दाएगा हमारा ये और इसकी value already given है 1 तो ये हमारा हो गया प्रूफ बहुत जी question था, question को ही repeat कर दिया बता है ये तिन नमबरा question है लोग इसमें ढूनते रह चाहेंगे चलिए, question number 30 हो गया हमारा बहुत ही शादार तरीके से इस question को हम लोग ने किया, दो पार्ट था इसमें ठीक है, अब question number 31 पे आते है question number 31 कह रहा है prove that root 3 is an irrational number 31 sorry, 31 कह रहा है, root 3 जो है irrational number है, तो जब भी आपके पास irrational number को proof करना होगा तो हम लोग वहाँ पे use करते है method of contradiction ठीक, उसका opposite हम लोग माल लेंगे, ठीक है, और opposite मालने के बाद हम ये कहेंगे, statement आ गए solve करने के बाद कि ये तो हो नहीं सकता है जी, जब ये हो नहीं सकता है तो जो हमले माना है, वो गलत माना है इसका मतलब है कि root 3 इच रैसिनल नम्बर मानेंगे यहाँ पर लिखेंगे कोशन पेप्रमें लेट इफ पॉसेबल इफ पॉसेबल ठीक है माले तेए कि अगर पॉसेबल है Sao हम लोगोंने नमबर क्या करेंगा कि एक एसा नमबर जो टर्मीनेट कर जा या रिपीट कर जब पर हम इसका decimal expansion करते हैं, हम लोगों ने बहुत आधिक से चट्चा किया है rational में, तो वहां तो भी हम लोग नहीं जा रहा है, तो rational number को हम P by Q क्या form में लिख सकते हैं, चलो जी, P by Q is equal to root 3, P by Q is equal to root 3, so यहां से हम लोग लिख सकते हैं, P is equal to root 3 into q, cross multiplication कर दिया, अब square कर देते हैं, so P square is equal to 3 into qa square, P square is equal to, क्या हो जागा, P square is equal to 3 into qa square हो गया, अब यहां पे हमें कुछ और properties को use करना होगा, rational number को proof करने के लिए, so we can write here ध्यान से दिखेंगे, अच्छा यहां पे अगर rational number थे P और Q हमारा integer होना चाहिए, ठीक है, तो यह सब्ची से definition की बात है, चलिए तो आगे देखते हैं यहां पे, तो हम लोग यहां पे क्या देखते हैं, कि P square is equal to 3 qa square, ध्यान से देखेंगे, अब बहुत important concept आने वाला है, तो चुकि P square is equal to 3 qa square हो रहा है, इसका मतलब क्या है, कि P square तीन से divide हो जाएगा, right, P square तीन से divide हो जाएगा, क्योंकि इसमें 3 factor में, So we can write, P is equal to 3 m, क्योंकि 3 से divide हो जाएगा, P square तो P को हम 3 m लिख सकते हैं, तीन का multiple में होगा, समझ गा रहे हैं कि, So we can further write, if we write P is equal to 3 m, So we have 3 m का square is equal to 3 qa square, ध्यान समझेंगे आपे, तो यह हो जाएगा, 9 m square is equal to 3 qa square, और यह कठ जाएगा, So we have 3 m square is equal to qa square, अब यहाँ पर देखे, जिस तरह से हम लोगों ने यहाँ पर देखा, कि P square तीन से divide होगा, उसी तरह यहाँ पर हम लोग कहा सकते हैं, कि qa square किसे divide होगा, 3 से, क्योंकि qa square is equal to 3 into m square, 3 के multiple में आ रहा है, तो 3 से divide होगा, So again हम लोग कहेंगे, कि qa square must be divided by 3, So we can write here, q is equal to 3l, ठीक है, अब आप ध्यान से यहाँ पर समझे, बहुत important है, कि कहीं पर भी अगर हम p by q को rational number लिखते हैं, p by q अगर rational number है, तो क्या होगा, p and q are co prime, ध्यान समझना यह चीज, co prime, क्या होना चाहिए, co prime, co prime क्या होना चाहिए, कि co prime ऐसा number होता है, जिसमें कोई भी factor common नहीं होता है, ठीक है, जैसे अगर हम बोलें, कि 2 और 3, क्या यह q prime है, तो हाँ यह co prime है, क्योंकि 2 का factor 2 और 1 है, और 3 का factor 3 and 1 है, लेकिन अगर मैं बोलूं कि 2 और 6, क्या यह q prime है, तो नहीं, यह q prime नहीं है, क्योंकि 2 का factor 2 और 1 होगा, और 6 का factor 2 into 3 होगा, तो दोनों में क्या common होगा है, 3, तो ऐसा number, जिसमें कोई भी factor common नहीं हो, उसे q prime कहते हैं, और rational number के लिए यही important है, कि अगर कोई number p, y, q के form में निखा जा सकता है, जहां पर q does not equal to 0, जहां पर यह और important है, q does not equal to 0, and p and q have no common factor, तो वो हमारा rational number होगा, लेकिन जैसे ही हम लोग आगे चलें, यहां पर p is equal to 3m आ गया, और यहां पर q is equal to 3n आ गया, इसका मतलब है कि p का एक factor 3 होगा, और q का एक factor 3 होगा, मतलब p और q का दोनों में 3 एक factor होगा, common होगा, इसका मतलब यहां पर अम लिख सकते हैं, p and q are not co-prime, ठीके बच्चों, co-prime, so our assumptions is wrong, जो हमने assumptions माना है, वो हमारा wrong है, hence यहां पर लिखेंगे, so our assumption is wrong, इस तरह से लिखना है, answer में, so root 3 is not a rational number, rational number, चुक्या हमने rational number मांगा, hence, root 3 is an irrational number, hence proof, इस तरह से आपको लिखना है, ठीक है, तो बहुत ही शांदार question, मतलब इस तरह से आप अगर root 3 आए, root 7 आए, या root 11 आए, कोई भी कुछ भी आजाए, root में, ठीक है, जो कि irrational number तो आपको यही method follow up करना है, और आगे बढ़ना, ऐसा करने से आपको अराम से समझ में आ जाएगा, कि किस तरह से हमें कोई भी नमर को irrational number किस तरह से प्रूफ करना है, I hope आपको यह चीज़ समझ में आ गया होगा, pause करते हैं, वीडियो बोड को erase करने के लिए, इसके बात हम लोग करेंगे, अच्छा, इसी में B पार्ट है, इकुलिड अल्गोरिजम का, जिसमें हमें HCF find करना है, 270, 2 and 1032 का, तो अब अभी हम find करते हैं, question number 31 का है, using, question बोगर flash हो रहा होगा, using, इकुलिड अल्गोरिजम, find the HCF of 272 and 1032, 272 and 1032, इसका हमें क्या निकालना है, HCF निकालना है, याँकि, दो से तीन number का अगर आपके पास आ जाता है, तो वो भी हम कर सकते हैं, steps क्या है, ये पहले समझना है, माले थे कि अगर, फ़्वासा concept discuss करना है, कि दो number का HCF find करना है, माले पे A और B का, माल लेते हैं, कोई भी दो number है, उसके HCF find करना है, एकलिट algorithm से, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगा, अच्छा इस दोनों number में कोई एक number बढ़ा होगा, तो suppose A जो है B से बढ़ा है, माल लेते हैं, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, A को, B को डिवाइट करेंगे A से, ठीक है, जब B को डिवाइट करेंगे, इसका कुछ कोशेंट आएगा, तो suppose कोशेंट आगया Q, और हमारे पास remainder आजाएगा, remainder R, और अगर हमारे पास कोशेंट Q आगया, ठीक है, A is equal to Q, डिवाइट किया हम लोगोंने किसे, किसी भी नमबर से और कोशेंट आजाएगा R, तो A can be written as Q, देखें, ऐसे हम लोग करेंगे, यहां से A से, बी से डिवाइट करेंगे A को, तो कोशेंट Q, ठीक है, कुछ आएगा, remainder R, तो A can be written as Q into B, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान दखना है, इस चीज़ से हम निकालेंगे, जब यह चीज़, अगर R 0 आजाएगा, तो जो कोशेंट होगा, वो हमारा remainder का ध्यान देना है चीज़, ठीक है, अगर हमारा R remainder 0 नहीं आएगा, तो हम लोग फिर step को आगे बढ़ाएंगे, और step में, आगे में क्या बढ़ाएंगे हम लोग, step में हम लोग Q and R, यह जो Q है और यह R है, ठीक है, तो Q और R को देना है, so we can write here again, Q को divide दरेंगे R से, ठीक है, Q को divide दरेंगे R से, तो हमारे पास माले ते, कोसेंट आगर Q1 आता है, so Q1 into, फिर हम लोगों ने R से divide दे, तो फिर Q1 into R, प्लस सब्सक्राइगा, इस तरह से आगा, तो यह तब तक करना है, जब तक remainder 0 नहीं हो जाए, ठीक है, जैसे इस step में remainder 0 का, जो कोफिसेंट आएगा, कोसेंट आएगा, वह हमारा क्या आएगा, वो हमारा आजाएगा XCF, चलिए, स्टार्ट करते हैं, यह वाद तो theory वाला part हो गया, इसको हम लोग explanation पर कर देखते हैं, यहाँ पर, चलिए, 272, ठीक है, इसको हम लोग क्या लिए सकते हैं, देखिए, 1032 को 272 से divided करें, ठीक है, तो कितने बारे में लग जाएगा, हमें लगता है, चारवर में आजाएगा, तो यह चारवर दुना आठ हो जाएगा, साथ चारवर दुना आठ हो जाएगा, 6, 2 में से 1 गया, एक दस में से 3 गया, साथ गया, 3 तो कुछ गर पर होड़ा है, कितने बार गयागा, 4 आठ नहाएगा, देखते हैं इसको, बेटे मीनट, थोबा साइए, खैल को इशे टाइप का है, तो 3 से करते हैं, 3 दुना 6, साथ तिया, 21, कि एक हाथ में 2, 3 दुना 6 दो 8, ठीक हैं, तो यह 8 हो गया, 3 दुना 6 और 2 आठ, 12 में से 6 गया 6, और यह 2 में से 1 गया 1, और यह हो जाएगा 10 में से दुना 6 गया 8, तो इस इस 216, तो हमारे पास 270 को अगर हम लोग करें, तो इस गया रिटेंट आज, हमारा क्या जाएगा पॉसेंट 3, 3 इन्टू, 3 इन्टू 272, ओके, ब्लस 216, 3 इन्टू 272 इन्टू, ब्लस 216 यह आगया, अब यहां का रिमेंडर हमारा, क्या है, 0 नहीं है, फिर से हम आगे वाले स्टेप में चलेंगे, क्या करेंगे, फिर, यह जो 272 है, यह हमने किसका लिखा, यह हो जाएगा हमारा, 1032 बरावब, 1032 बरावर, 3 इन्टू 272 प्लस 216, अब एगें, 272 को, 216 से करना है, एक बार में, 216 आगया, कितना हो जाएगा, 12 में से 6 गया 6, और 6 में से 1 जागा, कितना हो जाएगा, 6 में से 1 मिमस हो जाएगा, तो यह हो जाएगा, 55, so we can again write here, 272, ध्यान से देखेंगे, is equal to, यहां पर जाएगा, 1 into, 216, प्लस 56, एगें, remainder, 0 नहीं आया, फिर से हम आगे चलेंगे, so अब हमारे पास का जाएगा, 216, और 56, so we can write here, 56 को, 216 से, तो कितने बारे में आजाएगा, 4 बारे में ने, 3 बारे में आजाएगा, लेखें, तो 6 के ठाट के हाथ में, 1, 5 से 15, 16, 16 आगे, 16 में से 8 गया, तो यह हो जाएगा, हमारा 2, sorry, 8, और 10 में से, 6 गया, 48 आजाएगा, ठीक है, so we can again write here, 216 is equal to, how much 216 is equal to, 3 into 56, okay, plus 48, समझे आ रहा है, आगे इसी step को, आगे बनाएगे हम लोग, तो जब हम question करेंगे, तो calculation पे ध्याम रखेंगे, अब अब यहाँ हमारा 56 और 48, so we can write here, 56 is equal to, 48 into 1, plus, कितना आ जाएगा हमारा, यह हो जाएगा हमारा, 8 आ जाएगा, ठीक है, 8 आ जाएगा, अब फाइनली, हम लोग 48 को क्या लिश सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं, 48 को 6 into 8, plus 0, अब यहाँ पे, हमारा remainder हो गया 0, तो इस केस में, जब हम लोगों ने, 48 को किया, डिवाइट, तो 8 6, तो कोसिंट कहा जाएगा 6, तो यह जो कोसिंट है 6, so this is HCF, यह हमारा HCF आजाएगा है, highest common factor, ठीक है, तो यह जो स्टेप्स है, इसको कहते हैं, हम लोग, equivalent algorithm, या equivalent lemma, बहुत ही important step है, तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं, ठीक है, बहुत ही easy question होता है, यह थोरा सा calculation को ध्यान में रखना होता है, और divide किसको किस से करना, यह ध्यान में रखना होता है, आपको यह चीज़ समझ में आ गया होगा, चलते हैं question number 32 पे, और question number 32 जो है, इसमें मैं सिस्टम में देखके बताता हूं, question number 32, wait a minute, yes, यह है हमारा rectangle में geometry का question, तो करते हैं इसको, question कहा रहा है, question पर फ्लेश होगा होगा, इन्हें rectangle ABCD, question number 32, एक rectangle है, ABCD, चलिए, ABCD एक rectangle बना लेते हैं हापर, यह हमारा हो गया, rectangle, A, B, C, D, ABCD एक rectangle है, question में given है, क्यारब P is, any interior point, कोई अंदर भी एक point रिलेते हैं, P, suppose this is point P, ठीक है, अब कहे रहा है, prove that, PA square plus PC square is equal to, मैं लिख लेता हूँ, यहाँ पर, PA square plus PC square is equal to, PB square plus PD square, PB square plus PD square, चलिए जी, इस point को, पीना को, हम कुछ यहाँ पर लिख लेते हैं, बीच मैं नहीं लिखते हैं, तो वो क्या हो जगा, विकर्ण हो जाएगा, चलिए, तो यहाँ पर पी लेते हैं, ओके, done, done, तो यह हो जगा, PA, और यह PB, यह PC, और यह PD, अब हमें PA, माल लेते हैं, यह X, PC, यह Y, OK, PB, यह Z, और यह हम लोग W, माल लेते हैं, तो simple सा, यहाँ पर हमें, क्या प्रूफ करना है, PA square plus PC square, at is, X square plus Y square, is equal to Z square, plus W square, बहुत ही complicated question, तो नजर आ रहा है, कैसे करेंगे, इस question को, ठीक है, चलिए, थोड़ा दिमाग लगाते हैं, कैसे करेंगे इस question को, थोड़ा सा, यहाँ पर construction करना, करते हैं, ठीक है, तो क्या करते हैं, किसी भी points ने, एक parallel line drop, यहाँ पर ऐसे हैं, कर दिया हमें parallel, line drop P से, ठीक है, parallel to, बतलब, यहाँ तो हम DC के parallel, AD के parallel कर सकते हैं, या फिर ऐसे भी कर सकते हैं, perpendicular को, किसी भी line से parallel कर लिया, और यहाँ P है, तो यहाँ पर हम ले ले लेते हैं, यह M को, टच कर रहा है, कुछ इस तरह का triangle कर लिया, देखें ध्यान से, A, यह P, और यह M, ठीक है, तो यह तो हमारा, चुकिए parallel line है, चुकिए हमारा क्या बज़ागा, perpendicular, हम ले पर्पेंडिकुलर कर लिया, so we can write, A P square, A P square, A P square is, A M square, A M square, plus P M square, कोई problem, कोई problem नहीं होना चाहिए, चीक है, A P square is equal to A M square, plus P M square, और A P क्या हमने माना है, X square, so X square is A M, का square लिख लिख लिए यहां पर, A M square, plus P M, P M, P M का square, plus P M का square, कर लिया, चीक है, आगे चलते हैं, एगें, यहां पर इस वाले triangle में, अगर हम लोग देखें, तो P B का square, P B का square, that is, P B का square हम लोगों ने किया, यहां पर, P B square is equal to, क्या हो जागा हमारा, N B का square, is equal to, B N का square, ध्यान से देखेंगे, B N का square, plus P N का square, तो P B क्या था हमारा हमने, Z माना था, So, Z square is equal to, B N का square, plus P N का square, Okay, Similarly, उपर वाले triangle को, अगर हम देखें, तो P C का square, P C का square, is equal to, क्या हो जागा, यह वाला, square is equal to, C N का square, plus P N का square, So, we can write here, P N का square, plus C N का square, और again, P D का square, यहां पर ली सकते हैं, P D का square, is equal to, P D का square, is equal to, चाज़े का, P N का square, plus M D का square, P N का square, plus M D का square, तो हम लोगों ने, एक राइट एंगेंगल, ट्रेंगल यह, एक राइट एंगल ट्रेंगल यह, एक राइट एंगल ट्रेंगल यह, इस चारो राइट एंगल ट्राइंगल में पाइथा गरस थेयरम को यूज किया, अब इसी को हम आगे बढ़ाते हैं, क्या प्रूफ करना है हमें, पी ए स्कॉर, पी ए स्कॉर हम लोगों ने निकाला, यहां ए पी ए स्कॉर, ठीक है, प्लस पी ए स्कॉर, मतलब यह सपोच ए 1, यह 2, यह 3 और यह 4, यह 4 है, तो एक और 3 को जोड़ते हैं, तो पी ए स्कॉर, ध्यान से देखेंगे, पी ए स्कॉर, प्लस पी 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 ए स्कॉर, प्लस पी ए स्कॉर, प्लस पी ए स्कॉर, प्लस पी ए स्कॉ प्लस पी एन स्क्वाइर प्लस सी एन स्क्वाइर प्लस सी एन स्क्वाइर प्लस सी एन स्क्वाइर ध्यास देंगना यह वाला जाए ठीक है अब यहाँ पे एम स्क्वाइर एम क्या है यह वाला पार्ट पी एन स्क्वाइर क्या होगी हमारा पी एन स्क्वाइर यह वाला पार् तो देखिए, इसको ऐसे लिख से सकते हैं, am² प्लस am, am² यह nb के बराबर है, जो प्लस cn², यह वाला पार्ट, प्लस pm² प्लस pm², प्लस pm², एरेंज करके हम लोगों ने लिखी है, pm², ठीक है, यह हो किया, अब हमें क्या आड़ करना है, यह वाला, यह वाला, प्लस pm², प्लस pd², चलो जी, pd², प्लस pd², कर लेंगें इसको, तो यह हो जाएगा हमारा bn², अब यह है bn, ध्यान से देखिए, bn², bn और am दोनों बराबर है, bn², ओके, प्लस pn², प्लस pn², अरड़ी है, इसमें, कर लिया, ओके, pb² हो गया, अब pd², pm², चलो, pm इसमें भी है, pm², और md², md कौन सा है, md², so, md² हम लोगों बने के लिया, अब चुकि, am और bn, am is equal to bn, और md is equal to cn, md is equal to cn, तो, यह वाला टोटल पार्ट, अगर यह हमने a माना है, और यह हमने b माना है, यह सारा का सारा, right hand side में चाहा है, सभी का सम बराबर है, so, we can write here, pa², प्लस pc², is equal to, pb², प्लस pd², आयाबाद समझ में, बहुत ही, थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना होगा, और यह मुझे लगते है, NCRT का question है, जा तक मुझे याद है, NCRT के text book का question है, तो आप, वहाँ से भी आप जाकर सर्च कीज़ेगा, NCRT book में तो मिल जाएगा, तो आगे वाले पार्ट में, आगे वाले class में, यह सब चीज़ आपको बहुत ही important हुझाएगा, और use करना होगा question में, question number चलते हैं, 33 और 34, ठीक है, 33 और 34, एक मिनट, के बाद section दी आता है, तो दो question और 33 और 34, कर लेते हैं इसको, इसे erase कर लेते हैं पहले, question number 33, question flash हो रहा है उपर में, graphical type of question है, मैं system से पढ़ता हूँ, in a classroom, four friends are seated at a point A, B, C and D, as shown in figure, तो चलिए, graph को मैं यहाँ पर draw करता हूँ, question number यह है, 33, 33, ठीक है, तो मैं यहाँ रेक्ट question को, drop a count graph को, right hand side में question आपको दिख रहा होगा, so, A, B, C, D, A कुछ यहाँ पर है, B, कुछ यहाँ पर है, C, यहाँ पर है, एक के साथ ही C है, ठीक है, X corner, 3 and 4, B का corner भी जाएगा, again, हमारे पास B का हो जाएगा, X corner हो जाएगा, 6, और Y corner, 7, फीगर में देखें, B का हो जाएगा, यह A है, यह B है, 6, 7, ठीक है, C का corner है, हमारे पास 9, 4, C का corner है, 9, 4, और D का corner है, 6, 1, अगर आप ध्यान से देखेंगे, ऐसे इसे ग्रीड लाइन है, आप देख सकते हैं कि X distance कितना है, Y distance कितना है, X distance मतलब, X coordinate मतलब distance from Y axis and Y coordinate मतलब distance from X axis, यह चीज़ देख सकते हैं, ठीक है, अब कह रहा है, question में, आप देखना परेगा पहले, ठीक है, इसको जॉइन करते हैं, But don't you think ABCDJSquare generally disagree using distance formula which of them is correct, कौन सा correct है distance formula को use करने पर, चलिए, तो अगर square है, तो square में all sides are equal, ठीक है, जितने भी sides होंगे, वो equal होंगे, पहली बात होगे, और square में side equal होता है, तो वो तो rhombus में भी होता है, तो rhombus और square तो अलग-अलग है, ठीक है, और दूसरा हम क्या कर सकत है, लेकिन rhombus में क्या होता है, square में all sides are equal, but, and all diagonals are also equal, लेकिन rhombus में all sides are equal होता है, लेकिन diagonal बराबर नहीं होता है, तो square को prove करने के लिए, हमें क्या करना होगा, all sides को equal करना होगा, और diagonal को भी equal करना होगा, चलिए, देखते हैं, तो all sides हम लोग, distance formula क्या होता है, distance formula होता है AB का distance निकालेंगे अगर under root तो 3 minus 6 का square plus 4 minus 1 का square ध्यान से देखेंगे यह AB AB का formula distance formula मैं यहाँ लिए लिएता हूँ under root x1 minus x2 का square plus y1 minus y2 का square ठीक है तो यह हो जाएगा under root 3 minus 6 तो 3 तीन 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 नो और यह हो जाएगा 4 minus 39, 18 हो गया under root 18 चलो AB का मान निकाल गया BC का देखेंगे BC का एगे निकालेंगे 6 minus 9 6 minus 9 का square plus 1 minus 4 का square तो यह भी हमारा 9 plus 9 BC का भी value under root 18 CD की value अगर निकालते हैं CD 9 minus 6 9 minus 6 का square plus 4 minus 7 का square so this is equal to again 9 plus 9 again यह 18 आ गया और दिये की अगर value निकाले तो under root 6 minus 3 6 minus 3 का whole square plus 7 minus 4 का square तो यह भी 9 और 9 हो गया so this is 18 ठीक है तो 4 sides तो बराबर हो गया तो यह 4 sides बराबर हो गया तो यह square होगा डारेक हम लोग square नहीं कहिंगा अभी यह square हुआ नहीं है क्योंको 4 sides equal rhombus में भी होता है अब square है तो इसके लिए हमें क्या करना होगा इसके लिए यह वाला diagonal और यह वाला diagonal दोनों निकालना होगा और देखना होगा कि दोनों diagonal का length equal है की नहीं है चलो जी तो हम लोग यहां से निकालते हैं AC AC is equal to 3 minus 9 3 minus 9 का स्कॉरर plus 4 minus 4 का स्कॉरर 3 minus 9 क्या हो जागा पच्चों यहां पर 6 का स्कॉरर 4 minus 4 0 तो AC is equal to 6 हा जाएगा और दूसरा diagonal है BD so BD is equal to under root 6 minus 6 का स्कॉरर 6 minus 6 का स्कॉरर plus 7 minus 1 7 minus 1 का स्कॉरर so this is equal to 0 plus 6 का स्कॉरर this is equal to 6 so all sides are equal right सारे sides हमारे क्या हो गए बराबर हो गए और बोथ diagonals are also equal 4 sides बराबर हो गए और diagonals भी equal हो गए इसका मतलब है कि यह square है तो कौन कह रहा था कि यह square है यह कह रहा था चमपा और चमेली वागर तो चमपा ने कहा चमेली को तो चमपा करेक्ट होगे तो अब देख लेंगे कौन की इसको क्या भोलना है तो यह square basic concept यहाँ पर क्या है कि जब भी हम square को decide करेंगे तो square को decide करने के लिए हमें total number जो sides होंगे उस sides को निकान ला होगा distance formula अगर use करते हैं चारो sides बराबर होने चाहिए और diagonals भी बराबर होने चाहिए चलिए आगे चलते हैं last question फटाफट करने थी इसके बाद हम लोग दूसरे सेक्शन में जाएंगे दूसरी वीडियो को चलिए इसको question है ये solve graphically question नमर 34 question नमर 34 equation है 2x minus 3y plus 13 is equal to 0 2x minus 3y plus 13 is equal to 0 ये equation a है माल लेते हैं और 3x minus 2y plus 2y 3x minus 2y plus 12 is equal to 0 suppose ये equation भी इस जोनों को equation को हमें graphically solve करना है तो जब भी हमें graphically solve करना होता है तो हम क्या करते हैं points को निकालते हैं dependent variable लेते हैं independent variable लेते हैं क्या होता अभी बताऊंगा मैं और points को हम लोग x axis और y axis पे draw करते हैं अभी हम draw करेंगे और जब दोनों line का जो हम लोग point draw करेंगे तो ये straight line आएगा जिस point पे ये cut करेंगा वही point इसका solution हो जाएगा तो graph paper यहाँ पे use करना है क्योंकि अगर graph paper यूज नहीं करते हैं तो आपको exact value नहीं मिलेगा चलिए इससे पहले कि solution होगा की नहीं होगा तो a1 over a2 does not equal to b1 over b2 ratio अलग अलग है तो ये consistent solution होगा मतलब ये solution होगा इसका ठीक है तो ये चीज़ हम बाद में देखेंगे ये चीज़ हम लेए अपने mind में देखना है चलिए तो यहाँ से हम लोग first equation को लिख सकते हैं theory y is equal to 2x plus 13 so y is equal to 2x plus 13 divided by 3 first value equation को लिख लिखिया अब हमें इस तरह से table बनाना है horizontal table बहुत important होगा 1,2,3,4,5 तो हम लोग कम से कम 3 points लेंगे लेंगे 2 points लेंगे कम से कम 3 points लेंगे so यहाँ पे हम लोग x ले लिए यहाँ पे हम लोगों ने y ले लिया x का value अब हमें put करना है ठीक है तो x is equal to ध्यांज देखेंगे x is equal to हम लोग 0 put करते है ठीक है तो यह 0 और यह 13 over 3 हो जागा so 13 over 3 x is equal to 1 put करते है x is equal to 1 तो यह कितना हो जागा बच्चो 15 13 अब दो 15 over 30 15 over 3 ठीक है x is equal to minus 1 put करते है minus 1 तो यह minus 1 हो जागा 13 minus 1 2 तो हो जागा 11 over 3 ठीक है कुछ इसी तरह से आ रहा है और x is equal to अगर हम minus 1 2 put करते है यहांपे 2 तो 17 हो जागा 17 over 3 और x is equal to अगर minus 2 put करते है तो क्या हो जागा minus 2 minus 4 9 x is equal to minus 2 तो minus यह हो जागा point चलो जी draw करते है यह x और यह y हो गया x is equal to 0 y is equal to 1 तो यह हम लोग जीओ यह 1 हो जागा एक point तो यह हो जागा ठीक है दूसरा x is equal to 1 y is equal to 15 over 3 तो x is equal to अगर 1 है तो y is equal to 15 over 3 कितना हो जागा 3 पच्चे 15 over 3 5 हो जागा तो 5 हो जागा तो 5 ले लिए यह 1, 2, 3, 4, 5 कुछ यहां पर यह point हो जागा ठीक है 2 point ले गया अब यहां पर x is equal to यह हो जागा minus 1 यह 1 ले लिया यह minus 1 पर आते हैं तो minus 1 पर 11 over 3 तो 3 के लगवम में आए y is equal to 1, 2, 3 3 से अधिक ते exact लेंगे ठीक है ठीक है थोरा से थोरा से तो यहां पर point आ जागा ठीक है और x is equal to अगर minus थीरी से थोरा से दिखोगा x is equal to minus 1 पर x is equal to minus x is equal to minus y is x is equal to minus 2 लिया तो 9 चर्टे रहा तो 3 जागा तो 1 minute 3 तीयानो x is equal to minus 3 पर यह हो जागा minus 1 और यह minus 2 ठीक है वैटे मिनट x is equal to अगर हम लोग यहां पर minus तो यह 11 हो जागा तो 3 से अधिक हो जागा x is equal to point को फिर से draw करते हैं x axis और y axis लेके थोरा से यहां पर कुछ mistake हो जागा लग रहा है चलिए x is equal to 0 y is equal to 13 over 3 0 1 2 3 4 5 आगे लेके हैं minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 1 2 3 4 5 6 इस तरह से लोगों ने स्केल पर ले लिया x is equal to 0 और y is equal to 4 point something तो 4 से दिक होगा 1 2 3 4 यहाँ पर कुछ point होगा ठीक है इस तरह से x point को rate से ले ले लेती हैं समझ में आने x is equal to 1 तो y is equal to 5 x is equal to 1 y is equal to 5 कुछ यहाँ पर आएगा ठीक है x is equal to minus 1 y is equal to 3 से थोड़ा से अधिक 1 to 3 x is equal to 3 से 3 पर आएगा अधिक तो यहाँ पर कुछ point आएगा ध्यान से देखेंगे यहाँ पर आएगा ठीक है x is equal to 2 y is equal to 17 और 5 से अधिक x is equal to 2 y 5 से अधिक कुछ यहाँ पर आएगा जब हम इस तरह का point को draw करेंगे तो यह एक straight line इस तरह से आ जाएगा ठीक है तो यह हमारा straight line हो गया इसका 2 x minus 3 y plus 13 का अब हमारे पास दूसरा equation है तो इसको और लोग लिख सकते हैं देखे ध्यान से 2 y is equal to 3 x plus 12 so y is equal to 3 x plus 12 over 2 again हमें इस तरह से table बनाना होका बना लेते हैं ठीक है और यह हो जाएगा हमारा x हो जाएगा y चलिए x is equal to 0 y is equal to 0 12 by 2 so 6 x is equal to 1 y is equal to 15 divide by 2 x is equal to minus 1 y is equal to 9 divide by 2 9 divide by 2 minus 1 में 9 आजाएगा x is equal to 2 y is equal to कितना जाएगा 3 में 6 12 6 18 divide by 9 x is equal to 2 जो जाएगा 6 12 दो 9 जाएगा तो अब इसे हमें point को draw करना होगा तो चलिए draw करते हैं इसको x is equal to 0 y is equal to 6 x is equal to 0 y is equal to 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 कुछ point यहाँ पर आजाएगा पहला दूसरा है x is equal to 1 y is equal to 15 over 2 x is equal to 1 y is equal to 15 over 7.2 आजागा तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0.5 तो कुछ यहाँ पर आएगा ठीक है ऐसे अब ग्राफ को x is equal to 2 y is equal to 9 x is equal to 2 y is equal to 9 तो और यह उपर चला जाएगा ठीक है जब हम इसको draw करेंगे तो कुछ यहाँ पर कट के आएगा को एक particular point जो point कट के आएगा उसके direction में x क्या हो जाएग y क्या हो जाएग direction में x क्या हो जाएगा वही हमारा question का answer हो जाएगा तो आप इसको जो है ग्राफ पे आराम से plot करेंगे तो आपको exact मिलेगा board पे नहीं मिल पाएगा तो ग्राफ को draw करने के लिए हमें यह हो जाएगा independent variable यह x हो जाएगा dependent variable तो इस तरह से लोगों ने 34 question कर लिया इसके बाद हमारा जो आता है section D जिसमें 35 to 40 है 6 question है और हरे question 4 नमबर के हैं बड़े-बड़े question आएगे तो इंसको आपने लोग next class में देखेंगा तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखते है have a nice day जाहिन